फिर देखें पीएसएस 5, पहला question of the following statements which are correct. I think यही पूछ रहा है। हाँ, Cl2 gas is dried by using concentrated H2SO4, तो ये बिल्कुल सही है। Cl2 gas में अगर कोई मॉइस्चर प्रेजेंट है तो H2SO4 उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। फ्लोरीन है हाईएस्ट ऑक्सीडाइजिंग पावर, ये भी बिल्कुल सही है। सारे एलिमेंट में फ्लोरीन की सबसे हाई ऑक्सीडाइजिंग पावर होती है। Oxidising power of halogen follows the order, ये बिल्कुल गलत है। ऑर्डर उल्टा होता है, I2 के सबसे कम, फिर Br2, फिर Cl2 और सबसे ज्यादा कौन होता है F2, तो ये गलत है। HI is the strongest acid, ये बिल्कुल सही है क्योंकि HI bond सबसे बड़ा है, आसानी से टूटता है, H plus release होता है, इसलिए इनमें सबसे स्ट्रॉन्ग कौन होता है HI। So correct answer will be option number A, A, B and D are correct, whereas C is incorrect. चलिए next question, which of the following statements about the halogen is correct. Halogen के लिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? तो सिंपल सी बात है, they are all diatomic and form univalent ions, ये तो बिल्कुल सही है, सारे के सारे हेलोजन डायटोमिक होते हैं, यूनिवेलेंट आयन बनाते हैं। They are all diatomic form divalent, ये गलत है, तो बस ए आंसर हो गया, ऑल तो हो ही नहीं सकता। अब ऑल शो वेरिएबल ऑक्सीजन स्टेट, ये भी गलत है। फ्लोरीन सिर्फ एक ही स्टेट शो करता है, माइनस वन, एक जगह प्लस वन और मान के चलते हैं उसकी हम, बाकी उसके अलावा कोई भी, बाकी सारे वेरिएबल ऑक्सीजन स्टेट शो करते हैं, फ्लोरीन शो नहीं करता है। ठीक है, चलिए hydrogen fluoride is a liquid unlike other, हाँ क्योंकि हाइड्रोजन फ्लोराइड में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है स्ट्रॉन्ग, इसलिए तो गलत कर ही नहीं सकते हो आप। ठीक है, next, which of the following statements is correct. All form H O X O three type oxide, गलत है। H O X O three सारे नहीं बनाते हैं, सिर्फ एच सी एल बना, मतलब क्लोरीन बनाता है। Only chlorine bromine form oxide, ये भी गलत है, बनाते तो सारे हैं अलग अलग टाइप के। ऑल हेलोजन फॉर्म्स ऑक्सी एसिड, ये बिल्कुल सही है। ओनली आयोडीन फॉर्म ऑक्सी एसिड, ये आपका गलत है ना। जैसे फ्लोरीन है वो सिर्फ एच ओ एफ बनाता है, तो वन वाले एसिड सबके एग्जिस्ट करते हैं। क्लोरीन जो है वो सारे एसिड बनाता है, है ना, एच ओ सी एल बनाएगा, एच सी एल ओ बोल लो उसको आप, H C L O two बनाएगा, H C L O three बनाएगा और H C L O four बनाएगा। ब्रोमीन जो है वो एच बी आर ओ बनाता है, लेकिन ये नहीं बनाता, ब्रोमीन और आयोडीन है ना, प्लस टू वाले नहीं बनाते, फिर H B R O three, H B R O four दोनों फॉर्म करेगा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, next, which form maximum compound with xenon, fluorine. Fluorine दो ही एलिमेंट के साथ कंपाउंड बनाता है, एक फ्लोरीन, सॉरी फ्लोरीन बोलो, जिनॉन, जिनॉन दो ही एलिमेंट के साथ कंपाउंड बनाता है, एक फ्लोरीन और दूसरा ऑक्सीजन। ठीक है, चलिए next, iodine atom in involves, तो यहाँ मिसिंग है कुछ, एक बार आप अपनी शीट में देख लेना, मेरे पास है नहीं, I think I F five होगा, हाइब्रिडेशन देख लेना आप जो भी दिया हुआ है, है ना। तो ये क्वेश्चन आप, मैं स्किप कर रहा हूँ, आप कर लेना। ये देखो ये रिएक्शन किस तरह की है, तो साफ साफ दिख रहा है क्लोरीन यहाँ प्लस वन स्टेट में है, है ना, प्लस वन से चला गया प्लस फाइव और माइनस वन। एक एलिमेंट एक ही स्टेट से दो अलग अलग स्टेट में जा रहा है, एक हायर और एक लोअर, ये तो डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है, है ना, इस पर तो आप गलती कर नहीं सकते हो।
ये भी मिसप्रिंट है। Next, a greenish yellow gas reacts with an alkali metal. देखो ग्रीनिश येलो बोल दिया मतलब गैस क्लोरीन है। फिर आपने उसकी रिएक्शन एक एल्कली मेटल हाइड्रोक्साइड से करवाई टू फॉर्म अ हेलेट। तो हेलेट कौन होता है? C L O three minus. तो यहीं से दिख जाएगा आपको। Which can be used in fireworks and safety safety matches. बिल्कुल, क्योंकि फायरवर्क्स में क्यों यूज करते हैं? क्योंकि ये खुद डीकम्पोज होकर K C L plus O two बनाता है। तो यहाँ से ये पर्पल कलर के के सी एल क्रिस्टल मिलते हैं, कलर मिल, कलरेशन मिलता है आपको। तो करेक्ट आंसर होगा option number B. Greenish yellow gas है तो पक्का है कि सी एल टू होगी और उसका क्लोरेट बन रहा है, हेलेट मतलब chlorate, C L O three minus, so K C L O three, यही आपके इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। If Cl2 gas is passed into aqueous solution of Ki containing some CCl4 and mixture is shaken, देखो जैसे आप Cl2 को Ki के सोल्यूशन में पास करोगे इसमें I minus होगा, तो क्योंकि क्लोरीन आयोडीन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, एक मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हेलोजन एक लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव हेलोजन को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन से डिस्प्लेस कर सकती है। तो ये इसको I2 में कन्वर्ट करेगा और खुद Cl minus में कन्वर्ट हो जाएगा। ये जो आयोडीन बना ये क्या करता है, C H C L three या सी सी एल फोर के साथ वॉयलेट कलर की लेयर बनाता है, इसे हम लेयर टेस्ट बोलते हैं, ठीक है। So the upper layer becomes violet, यही आपके इस क्वेश्चन का क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। Containing some mixture is shaken, mixture को शेक करोगे तो आपके पास अपर लेयर बिकम्स वॉयलेट होता है। C L four C C L four gas pass करते हैं तो अपर लेयर बनती है। अगर आप मिक्सचर को शेक कर रहे हो, हाँ शेक कर रहे हो तो लोअर लेयर आ जाएगी, है ना। फिर देखिए question number 10, if Cl2 gas is passed into aqueous solution of Ki containing some CCl4 and mixture is shaken. तो देखो जैसे आप Ki के सोल्यूशन में पास करते हो क्लोरीन गैस को, तो यहाँ I minus present है। क्लोरीन क्योंकि आयोडीन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो एक मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हेलोजन एक लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव हेलोजन को उसके सॉल्ट सोल्यूशन से डिस्प्लेस कर देता है, तो ये I two plus C L minus में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये जो आई टू है ये C H C L three या सी सी एल फोर के साथ एक लेयर बनाती है, लेकिन इसने क्या किया, मिक्सचर को शेक किया है, तो शेक किया है ना, तो सी सी एल फोर वाटर से क्या होता है, है ना, हैवी होता है, तो सी सी एल फोर नीचे बैठ जाएगा। तो नॉर्मली तो ऊपर बनती लेयर, लेकिन क्योंकि हैवी है तो नीचे बैठ जाएगा और आपकी जो लोअर लेयर है वो वॉयलेट बन जाएगी। तो आप ये ध्यान रखना, C H C L three और सी सी एल फोर के साथ आयोडीन वॉयलेट कलर की लेयर फॉर्म करता है और शेक करने पर लेयर नीचे आ जाती है क्योंकि सी सी एल फोर वाटर से हैवी होता है। ये था आपका पी एस एस फाइव। आइए स्टार्ट करते हैं पी एस एस सिक्स के साथ, जो कि हमारा आखिरी पी एस एस है। हर फैमिली के ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हमने यहाँ कवर किए। ये देखें, the inert gases can be isolated and separated by. Inert gases को आप उनके इलेक्ट्रोलिसिस से कर सकते हो क्या? अ, नहीं।
Fractional distillation of liquid air से कर सकते हो, एड्सॉर्प्शन ऑन चारकोल से भी कर सकते हो, है ना। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option number D, both B and C. इनके कंपाउंड नहीं होते ज्यादा, तो आप इलेक्ट्रोलिसिस कहां से करोगे, है ना। चलिए, इफ इन द क्लैथरेट्स, तो मैंने आपको सिखाया था क्लैथरेट्स क्या होते हैं। आइस की स्ट्रक्चर के अंदर जो हाइड्रोजन बॉन्डेड स्ट्रक्चर होती है लाइक this, उसमें क्या होता है कि आपके जो नोबल गैस के एटम्स होते हैं, बड़ी नोबल गैसेस, जिनॉन हो गई, क्रिप्टॉन हो गई, वो आके ट्रैप हो जाते हैं। तो यहाँ किसी तरह का केमिकल बॉन्ड नहीं बनता। अब देखो वाटर पोलर है और ये जो गैस है ये नॉन पोलर है, तो इनके बीच में ये डाइपोल जो है, पोलर मॉलिक्यूल में डाइपोल होता है, तो इसके अंदर एक डाइपोल इंड्यूस हो जाएगा, तो हम बोलेंगे डाइपोल इंड्यूस डाइपोल इंटरेक्शन। क्या होगा? डाइपोल इंड्यूस डाइपोल, यानी वैन डर वाल फोर्सेस होंगे और किसी तरह कोई केमिकल बॉन्ड या फिर फोर्स नहीं होगा। So correct answer is option number D. Clear? Next, molecular shapes of SF4, CF4 and XeF4, तो आप कर ही लोगे। SF4 sulphur के वैलेंस शेल में 6 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 4 शेयर किए, ये रहा, तो ये बन गया sp3d। sp3d में ट्राइगोनल बाइपिरामिडल स्ट्रक्चर आती है, लोन पेयर आएगा इक्विटोरियल पोजीशन पे। सब मैं आपको बॉन्डिंग में बहुत अच्छे से सिखा चुका हूं। तो इसकी ज्योमेट्री आती है सीसॉ। तो पूछ रहा है सिर्फ कि लोन पेयर्स और ज्योमेट्रीज। तो देखो इसके पास एक लोन पेयर है, इसके पास 0 है और इसके पास 2 लोन पेयर होंगे और सबकी ज्योमेट्री अलग-अलग होगी। So correct answer will be 102, है ना। शेप्स तो बतानी है ही नहीं आपको, तो आराम से आप कर सकते हो। Next, XeF4 and partial hydrolysis. तो ये मैं आपको बहुत अच्छे से सिखाया है कि आपको जिनॉन के किसी भी फ्लोराइड का हाइड्रोलिसिस करवाना है तो स्टेप वाइज करवाओ, हर स्टेप में आप 2 फ्लोरीन हटाओ और एक ऑक्सीजन लगाओ। तो देखो ये इसका पार्शियल हाइड्रोलिसिस है। सेकेंड स्टेप में कंप्लीट हाइड्रोलिसिस होगा जब XeOF2 एक और वाटर मॉलिक्यूल से रिएक्ट करेगा, आपको मिलेगा XeO2 plus 2HF। अब XeO2 फिर से डिस्प्रपोर्शनेट होता है, सब मैंने आपको डिटेल में सिखाया, एक बार नोट्स पढ़ें। तो XeO plus XeO3 में कन्वर्ट होगा, ये XeO3 फिर टूटता है, अनस्टेबल होता है, Xe plus half O2 बनाएगा। तो कंप्लीट हाइड्रोलिसिस पे आपको ये तीनों मिलेंगे, Xe plus XeO3 plus O2, लेकिन पार्शियल पे आपको क्या मिलेगा, XeOF2। तो आप इनको रट नहीं सकते हो, इसलिए इसी तरीके से आपको इनको सॉल्व करना होगा। सही है। Next, lightest gas which is non inflammable, helium. इन चारों में देखो फोर एस का हाइड्रोजन भी है, लेकिन हाइड्रोजन फ्लेमेबल होती, इनफ्लेमेबल होती है, ये बोला नॉन इनफ्लेमेबल। तो हीलियम जो है लाइट है लेकिन इनफ्लेमेबल नहीं है। हाइड्रोजन इससे लाइट है लेकिन हाइड्रोजन जलती है, hydrogen is very good fuel. ठीक है। Next, which one of the following noble gas is not found in atmosphere? Radon, क्योंकि रेडॉन जो होती है वो रेडियम 226 के डिसइंटीग्रेशन से आपको मिलती है।
इससे एक अल्फा पार्टिकल बाहर निकलता है, तब जाके आपको रेडॉन मिलती है। तो ये आपको एनसीईआरटी में दिया हुआ भी है और मैंने भी आपको ये पढ़ाया हुआ है। Next, helium is added to oxygen used by deep sea divers. ये मैंने आपको बताया था कि जब स्कूबा डाइवर समुद्र के नीचे जाते हैं तो उनके ब्लड में नाइट्रोजन डिसॉल्व होती है, है ना। हमने इस चीज़ को हेनरीज लॉ में भी पढ़ा था लिक्विड सोल्यूशन चैप्टर के अंदर। तो हीलियम क्यों ऐड करते हैं? हीलियम नाइट्रोजन के पार्शियल प्रेशर को डिक्रीज कर देती है, तो ब्लड में नाइट्रोजन कम डिसॉल्व होती है, तो जब वो ऊपर आता है तो नाइट्रोजन एकदम से रिलीज नहीं होती है, जिसकी वजह से ब्लड में बबल्स फॉर्म नहीं होते हैं। वो बबल्स बनने की वजह से ना जॉइंट्स में दर्द होता है, तो आदमी से मुड़ जाता है, उस सिचुएशन को बोलते हैं बेंड्स। तो बेंड्स वाली सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए हम उस ऑक्सीजन सिलेंडर को हीलियम से डाइल्यूट करते हैं, ठीक है। So it is less soluble in blood under high pressure, miscible oxygen less poisonous than nitrogen is lighter than. ये आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। Next, which one of the following is a correct pair with respect to molecular formula of xenon compound and hybridization state? तो देखो XeF4 xenon के वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसका हाइब्रिडेशन तो sp3d2 आना चाहिए था, तो ये करेक्ट नहीं है। XeF2 एक दो तीन चार तीन लोन पेयर, ये भी गलत है। यहाँ देखो एक दो तीन, तीन लोन पेयर दो बॉन्ड पेयर फाइव sp3d, ये सही है। XeF4 मैं फिर से वो, ये भी गलत है। So correct answer will be option number C. Next, the xenon compound that are isostructural with and, uh, I think यहाँ पे भी कुछ मिसिंग है, तो एक बार आपको देखना पड़ेगा ये किसके साथ आइसोस्ट्रक्चरल बता रहा है, है ना। ये छोड़ सकते हैं वरना आप देख लेना, आपके पास सही लिखा हुआ होगा। फर्स्ट कंपाउंड फॉर xenon, ये बहुत इंपॉर्टेंट, एक साइंटिस्ट था नील बार्टलेट, तो उसने xenon का पहला कंपाउंड बनाया था जो कि XePtF6 था। उसने पहले ऑक्सीजन का एक कंपाउंड बनाया था O2PtF6, तो उसमें O2 प्लस और ये माइनस फॉर्म में था। तो O2 और xenon की आयनाइजेशन एनर्जी जो होती है वो ऑलमोस्ट सेम होती है। तो उसने सोचा कि यार जब मैं O2 से इलेक्ट्रॉन निकाल पा रहा हूँ तो xenon से क्यों नहीं निकाल सकता। फिर उसने xenon का ये पहला कंपाउंड बनाया। तो इस चीज़ को आप ज़रूर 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 याद रखें, आपसे डायरेक्टली पूछा सकता है। यहीं पे खत्म होता है अपना चैप्टर पी ब्लॉक भी।